दोस्तों नमस्कार, E and I Guru channel में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो के अंदर हम GRR और SPRS के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि GRR और SPRS का उपयोग कहां पर करते हैं और कहां पर हमें GRR लगाना चाहिए और कहां पर SPRS लगाना चाहिए। जैसा कि फ्रेंड्स, इंटरव्यूअर भी कभी-कभी हमसे GRR और SPRS के अंदर जो डिफरेंस है वो पूछ लेता है, तो हमें पता होना चाहिए कि GRR का उपयोग कहाँ पर करते हैं और SPRS का उपयोग कहाँ पर करते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ ही इसका बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह के यूजफुल और टेक्निकल वीडियो आपको टाइम पर मिलते रहें। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हम जान लेते हैं कि GRR होता क्या है, GRR का उपयोग कहाँ पर किया जाता है। जैसा कि GRR की फुल फॉर्म होती है ग्रिड रोटर रेजिस्टेंस। तो grid rotor resistance induction motor के अंदर लगाया जाता है और इससे हम motor की स्पीड को कम और ज़्यादा करते हैं, यानी motor की स्पीड को कम और ज़्यादा करने के लिए हम ग्रिड रोटर रेजिस्टेंस यानी GRR का उपयोग करते हैं। जैसा कि आपने पढ़ा ही होगा कि रेजिस्टेंस कंट्रोल मेथड के माध्यम से हम motor की स्पीड को वेरी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो GRR है यानी ग्रिड रोटर रेजिस्टेंस है, वह इसी मेथड पर काम करता है। GRR को हम किसी भी motor के रोटर के साथ जोड़ देते हैं। यहाँ पर आप डायग्राम भी देख सकते हैं। यदि हम बहुत सारे रेजिस्टेंस को motor के रोटर के साथ जोड़ दें तो इस सर्किट को हम ग्रिड रोटर रेजिस्टेंस कहेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरीके से रेजिस्टेंस बॉक्स होता है। यह रेजिस्टेंस बॉक्स हमारी motor के अंदर जो रोटर होता है उस रोटर के ऊपर स्लिप रिंग लगी होती है, उस स्लिप रिंग के साथ जाकर जुड़ जाता है। यदि हमें motor की स्पीड को बढ़ाना है तो हम रेजिस्टेंस को कम कर देंगे और यदि हमें motor की स्पीड को कम करना है तो हम रेजिस्टेंस को बढ़ा देंगे। अब हम देख लेते हैं कि ग्रिड रोटर रेजिस्टेंस का फ़ायदा क्या है और इसके नुकसान क्या है। सबसे पहला यूज इसका यह है कि जहां पर हमें motor की स्पीड को कम और ज़्यादा करना है, मतलब बार-बार motor की स्पीड को हमें कभी कम कभी ज़्यादा करना है, तो वहां पर हमारे लिए GRR बेस्ट है, वहां पर हम GRR लगा सकते हैं। अब इसका नुकसान क्या है वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसा कि इस मेथड के अंदर हम रेजिस्टेंस का उपयोग कर रहे हैं, यानी motor की जो स्पीड है वो रेजिस्टेंस के माध्यम से ही कम और ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर हमारी जितनी भी रोटर के अंदर पावर होगी वह रेजिस्टेंस के माध्यम से फ्लो होगी और इस कारण हमारा जो रेजिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा हीट होगा और हमारी पावर का लॉस करेगा। इस मेथड के अंदर आई स्क्वायर आर लॉसेज बहुत ज़्यादा होते हैं, जिससे हमारे सिस्टम की इफिशियंसी कम हो जाती है, हमारी motor की इफिशियंसी कम हो जाती है। तो यहाँ पर आप समझ गए हैं कि यदि हम GRR का यूज़ करेंगे तो पावर का जो लॉसेज है वो बहुत ज़्यादा होगा। बारे में भी समझ लेते हैं कि SPRS क्या होता है और SPRS कहाँ पर लगाया जाता है। जैसा कि SPRS का पूरा नाम है स्लिप पावर रिकवरी सिस्टम। यहाँ पर आप नाम से पता कर सकते हैं कि हमारी motor के अंदर स्लिप पावर होती है, उस स्लिप पावर को रिकवर करने के लिए हम SPRS का उपयोग करते हैं।
अब सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि स्लिप पावर होती क्या है, स्लिप पावर किसे बोलते हैं। जैसा कि motor के बारे में आपको पता ही है कि motor जो होती है वह इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है। लेकिन आपने कभी सोचा है कि motor जो है वह सारी की सारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है कि नहीं करती है? तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि motor जो है वह सारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट नहीं करती है। कुछ इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो है वह motor के अंदर ही लॉस हो जाती है, तो उस लॉस एनर्जी को ही हम स्लिप पावर कर रहे हैं। तो किसी भी मेथड से यदि हम इस स्लिप पावर को, जो पावर लॉस हो रही है उसको हम रिकवर कर लें और रिकवर करके फिर से हमारे सिस्टम के अंदर फिट करते हैं, तो इसी सिस्टम को SPRS यानी स्लिप पावर रिकवरी सिस्टम कहा जाता है। अब हम समझ लेते हैं कि SPRS काम कैसे करता है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने पूरा डायग्राम बताया है। इसमें यहाँ पर जो थ्री फेज इंडक्शन motor है, इस थ्री फेज इंडक्शन motor पे हमारी पावर सप्लाई आई है और इस इंडक्शन motor के रोटर के अंदर जो स्लिप रिंग लगी हुई है उस स्लिप रिंग से पावर होकर SPRS में जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं SPRS में डायोड लगा होता है। सबसे पहले जो एसी पावर सप्लाई हमारे रोटर से होकर निकलती है वो डायोड से गुजरती है और एसी सप्लाई डीसी में कन्वर्ट हो जाती है। तो यहाँ पर SPRS के अंदर कन्वर्टर सर्किट होता है, यह एसी सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करता है। एसी को डीसी में क्यों कन्वर्ट करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि रोटर से जो पावर सप्लाई निकलती है उसके अंदर बहुत सारे डिस्टर्बेंस रहते हैं, रिपल्स रहते हैं, तो उन रिपल्स को कम करने के लिए हम पहले एसी सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करते हैं। डीसी सप्लाई से रिपल्स निकलने के बाद पावर सप्लाई इन थायरेस्टर से होकर गुजरती है और डीसी सप्लाई फिर से एसी सप्लाई के अंदर कन्वर्ट हो जाती है और इसके बाद यह पावर सप्लाई फीडबैक ट्रांसफार्मर में चली जाती है। अब आप बोलेंगे कि यहाँ पर फीडबैक ट्रांसफार्मर क्यों लगाया हुआ है। जैसा कि हम जो पावर रिकवर करते हैं उस पावर का वोल्टेज रेटिंग बहुत कम होता है और हमारी जो इनकमिंग लाइन है उसका वोल्टेज रेटिंग ज़्यादा होगा, तो उस वोल्टेज रेटिंग को कवर करने के लिए हम स्टेप अप टाइप का एक ट्रांसफार्मर लगाते हैं। तो यहाँ पर हमने 415 ऑब्लिक सात सौ वोल्ट का एक ट्रांसफार्मर लगाया है, क्योंकि हमारा जो सर्किट है वह 415 वोल्ट निकालेगा। यह 415 वोल्ट हमारे फीडबैक ट्रांसफार्मर की इनकमिंग में जाएगा और 415 वोल्ट 600 वोल्ट बनकर हमारे जो मेन सर्किट है उसमें जाकर जुड़ जाएगा। इस तरीके से जो रोटर के अंदर पावर का लॉस हो रहा था वो लॉस ना होकर उसे हमने SPRS के माध्यम से वापस से रिकवर कर लिया है और हमारे मेन सोर्स के अंदर वापस से फिट कर दिया है। तो यहाँ पर आप सर्किट डायग्राम भी देख सकते हैं। इस सर्किट डायग्राम से आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि यह SPRS किस तरीके से काम कर रहा है। इसके माध्यम से हम motor की स्पीड को कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं। उसके साथ ही SPRS के अंदर आई स्क्वायर लॉसेज भी बहुत ही कम होगा। इसी कारण SPRS को GRR से बहुत ज़्यादा इफ़िशिएंट माना जाता है।
तो फ्रेंड्स GRR का यूज करने से हीटिंग लॉस में हमारी पावर बहुत ज़्यादा लॉस होगी और SPRS के अंदर पावर का लॉसेज बहुत ही कम होगा, इसीलिए GRR की जगह SPRS बहुत ही बेस्ट है। आजकल इंडस्ट्रीज़ के अंदर GRR के साथ SPRS भी सिस्टम में लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स इंटरव्यूअर कभी भी आपसे यह क्वेश्चन करे कि GRR और SPRS में से बेस्ट क्या चीज़ है, तो आपका आंसर SPRS होना चाहिए, क्योंकि SPRS के अंदर पावर का लॉसेज बहुत ही कम होता है, आई स्क्वायर लॉसेज बहुत ही कम है। उसके साथ ही हम पावर को फीडबैक करके वापस से सिस्टम में ले सकते हैं और पावर की सेविंग भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप समझ गए होंगे कि GRR और SPRS के अंदर से बेस्ट कौन सा है और ये किस तरीके से काम करते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इसी तरह के वीडियो चाहते हैं तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए ताकि सभी को इसका फ़ायदा हो सके। थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।